हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer Classes में। कक्षा छठी की वर्कशीट आ गई है आज की। यहाँ पर चौबीस अगस्त की जगह आपको लिखना है पच्चीस अगस्त। पाठ है नादान दोस्त, विषय हिंदी कक्षा छः, इसका प्रकरण है नादा नादान दोस्त भाग चार और पाँच। तो आज का होमवर्क देखेंगे, पाँच प्रश्न हैं, बहुत छोटे छोटे हैं और इस कहानी को आप पढ़ लेंगे तो इन प्रश्नों का उत्तर आप लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर एक से। केशव ने चिथड़े टोकरी और दाना पानी कहाँ रखे थे? पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, अगर आपको इस कहानी का शीर्षक रखना हो तो आप क्या रखेंगे? तीसरा प्रश्न है, बच्चों ने अंडों की रक्षा की या नादानी सोचकर उत्तर दो। चौथा प्रश्न है, सर्वनाम की परिभाषा और उसके भेद लिखो। पांचवा प्रश्न है, गुणवाचक विशेषण की परिभाषा देते हुए उसके चार वाक्य बनाओ। तो ये पाँच प्रश्न हैं आज की वर्कशीट के। इन पाँचों प्रश्नों को आपको अपनी नोटबुक में लिखना है, हिंदी की नोटबुक में, और इसके उत्तर मैं आपको बता रही हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल भी करिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। देखिए पहले प्रश्न का उत्तर है, केशव ने, देखिए प्रश्न थे चिथड़े टोकरी और दाना पानी कहाँ रखे थे, तो केशव ने चिथड़े अंडों के नीचे गद्दी बनाकर रखे थे और छतरे की भांति टंगा कर छाया करने के लिए टोकरी रखी व चिड़ियों के लिए दाना पानी कार्निस के पास रखा। तो शॉर्ट में इसका उत्तर आप लिख सकते हैं कार्निस के पास, लेकिन अगर हिंदी है तो हमको उत्तर पूरा लिखना होता है, इसलिए आपका ये आदर्श उत्तर हो सकता है इस प्रश्न का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, अगर आपको इस कहानी का शीर्षक रखना हो तो आप क्या रखेंगे? तो ये आप कहानी पढ़ेंगे तो आप अपनी सोच से कुछ भी शीर्षक रख सकते हैं। मैंने कुछ ऑप्शन यहाँ रखे हैं आपके सामने, तो इसका शीर्षक हम बच्चों की नादानी रख सकते हैं, बाल मन की नादानी रख सकते हैं, नादान बालक रख सकते हैं, या नादान दोस्त तो है ही, और नादान बच्चे, कुछ भी रख सकते हैं यहाँ पर इस कहानी का हम शीर्षक। ठीक है, तीसरा प्रश्न देखिए, बच्चों ने अंडों की रक्षा की या नादानी, सोचकर उत्तर दो। आपने कहानी पढ़ी होगी, इस कहानी में ही बताया गया था कि बच्चों ने अंडों की रक्षा करने की सोची थी, बच्चों को बहुत जिज्ञासा थी अंडों अंडे कैसे बड़े होते हैं जानने की, लेकिन उन्होंने रक्षा करने की सोची थी, लेकिन उन्होंने नादानी की थी क्योंकि उनके छूने से अंडे खराब हो गए थे और चिड़िया ने उसको गिरा दिया था। तो बच्चों ने क्या की, नादानी की थी। ठीक है, प्रश्न संख्या चार देखिए, सर्वनाम की परिभाषा और उसके भेद लिखिए। अब ये व्याकरण से आए हैं तो व्याकरण का प्रश्न देखिए, सॉरी, सर्वनाम की परिभाषा। तो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयुक्त होते हैं उसे सर्वनाम कहेंगे, जैसे मैं, तुम, हम, वे, वह आदि। अब सर्वनाम के भेद पूछे हैं तो छह प्रकार के होते हैं सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो सर्वनाम के कुल छह भेद हैं। देखिए अंतिम प्रश्न की तरफ चलते हैं। पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है, गुणवाचक विशेषण की परिभाषा देते हुए उसके चार वाक्य बनाओ। तो परिभाषा देखनी है पहले गुणवाचक विशेषण क्या होता है। तो देखिए पांचवा प्रश्न, जो शब्द संख्या या सर्वनाम के गुण, दोष, दशा, अवस्था, रंग, आकार आदि का बोध कराते हैं उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। यानी कि उनमें गुण प्रदर्शित होता है संज्ञा या सर्वनाम का।
तो इसके चार वाक्य आप कुछ भी बना सकते हो, मैंने कुछ बनाए हैं, जैसे रोहन अच्छा लड़का है, ठीक है, तो यहाँ अच्छा उसकी, उसका गुण है, ठीक है। ताजमहल एक आकर्षक इमारत है, तो आकर्षक इमारत एक ताजमहल का गुण हो गया। चिड़िया ने एक बड़ा अंडा दिया, तो अंडा कैसा था? तो बड़ा अंडा था। तगड़े बच्चों ने अंडा तोड़ दिया, ठीक है, तो तगड़े बच्चे ये भी एक गुणवाचक विशेषण है। तो इस प्रकार आप कुछ और भी वाक्य बना सकते हैं। ये पांच प्रश्न थे, पांचों प्रश्नों के उत्तर मैंने आपके साथ शेयर किए। हिंदी की कक्षा छठी की वर्कशीट थी ये जो आज की 25 अगस्त 2021 की। इसके प्रश्नोत्तर आप कॉपी में कीजिए और याद ज़रूर कर लीजिएगा। ये वीडियो सिर्फ आपकी हेल्प के लिए बनाया है, इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी पढ़ाई ना करें। आप प्रश्न उत्तर देखिए, लिखिए और उसको अच्छे से याद कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और बने रहिए मेरे साथ अगली वर्कशीट के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।